दोस्तों किंग खान की फिल्म जवान देखने के बाद अक्षै कुमार का शांदार रियक्शन आया है अक्षै शाहरुख की फिल्म जवान देखने के बाद जम कर तारीफ करते हुए कहते हैं कि उनके बेटे ने जवान को दो तीन बार देखा है वही दोस्तों जवान फिलहाल बॉलिवुड से लेकर साउथ तक बड़ी हाइप बना चुकी है फिल्म ने साउथ की बड़ी-बड़ी फिल्मों को धूल चटा दी है इसी साल शाहरुख ने पठान से बड़ा धमाका किया उसके बाद अब जवान से सुनामी लेकर आये हैं वही दिसंबर में शाहरुख खान अपनी एक और फिल्म दंकी भी रिलीज करने वाले हैं एक साल में लगातार तीन ब्लॉक बस्त तर फिल्में देने वाले शाहरुख पहले स्टार बन जाएंगे इसके अलावा दोस्तों जवान की सिनमाटोग्राफी काफी ज्यादा शांदार है ये भी इस रिव्यू में बताया गया है फिल्म ने कुछ दिनों में इतनी कमाई कर डाली है कि पैसे गिनने के लिए मशीन कम पड़ जाएगी दुनिया भर से जवान आठ सौ करोड की कमाई करने जा रही है दोस्तों वो दिन दूर नहीं जब जवान के जी एफ दो का बारह सौर करोड वाला रिकॉर्ड तोड कर एक हजार पांच सौ करोड की कमाई करेगी क्योंकि जिस हिसाब से फिल्म के कलेक्शन आ रही है वो होशकुडा रही है जवान में शाहरुख बताते हैं कि धर्म के नाम पर लोगों को आपस में लड़वा कर सरकार अपनी वोट बैंग की राजनीती करती है वही दोस्तों अब देखना होगा कि किंग खान की फिल्म जवान ने जो चिंडारी लगाई है वो कहा जाकर रुपती है दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दे की जवान ने प्रभाश की फिल्म सालार को काफी पीछे छोड़ दिया है सितंबर का पूरा महिना जवान का होने वाला है और हो सकता है इंडियन सिनमा के सारे रिकॉर्ड तूट जाए जवान कम से कम हिंदी में 400 करोड की कमाई असानी से करेगी और इससे आगे भी जाएगी क्योंकि एक बार ओडियन्स को ये फिल्म खीच लेती है तो फिर सारे रिकॉर्ड तूट जाएगा फिर किंग खान को रोप पाना किसी के बस की बात नहीं है बाकी दोस्तों आप लोग कमेंट में जरूर बताना जवान कितना कमाई कर सकती है